Hi guys, welcome back to my channel. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है IT world Mushtaq computer channel में। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे, खुश होंगे एंड हैप्पी होंगे। दोस्तों, हमारे चैनल से आप लोग बहुत कुछ सीख रहे हैं और खुशी है इस बात की कि हम भी आपको सिखाने में सफल हो पा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, हमेशा से हमारा कहना रहा है कि आप हमेशा किसी न किसी के काम आते रहें। हमारी वीडियो से सीख तो रहे हैं, लेकिन दोस्तों उसको सीखने के बाद लोगों को सिखाएं, लोगों के काम आएँ, क्योंकि ज्ञान का तब तक कोई मूल्य नहीं होता जब तक कि हम उसको सही ढंग से उपयोग ना करें। ज्ञान के उपयोग करने से ही हमारे ज्ञान की वैल्यू बनती है, अदरवाइज वो ज्ञान ज्ञान किसी मतलब का नहीं है, वो ज्ञान ज्ञान नहीं है। तो दोस्तों, सीखते रहिए, लोगों को सिखाते रहिए और जो भी बन पड़े अपने हाथ पैर से, आपके दिल से, आपके मन से, कुछ नहीं तो आपकी दुआओं से भी जो बन सके, जो बन पड़े कीजिए दूसरों के लिए, दिल से, सच्चे मन से कीजिए और वो सब बिना पाने की उम्मीद से कीजिए। कुछ नहीं तो दुआ कीजिए। दुआ में ये बहुत बड़ी ताकत होती है। आजकल दुआ लोगों से मिलती भी नहीं है दोस्तों। लोग पैसा दे सकते हैं, लोगों को सलाह दे सकते हैं, लेकिन किसी के लिए दुआ नहीं कर सकते। तो दोस्तों, कुछ नहीं पड़ता तो लोगों के लिए सच्ची दुआ ही कर दीजिए, है ना। पर लोगों की मदद करना मत भूलिए, ठीक है। तो चलिए आज का जो टॉपिक है शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा कि Windows Defender क्या है और Windows Defender का यूज़ क्यों किया जाता है। तो इस टॉपिक में कई बार एग्जाम में आता है विंडोज़ के सिक्योरिटी फीचर्स। तो सिक्योरिटी फीचर्स में हम यूज़र अकाउंट में पासवर्ड डालते हैं वो बता सकते हैं, जो मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि पासवर्ड कैसे डालते हैं। और अब अपन ये भी सीख सकते हैं, मतलब उसी वाले टॉपिक में ये भी लिख सकते हैं Windows Defender के बारे में। कोई Windows Defender भी एक प्रकार का सिक्योरिटी फीचर्स में ही आता है। Windows Defender विंडोज 7, 8, 10 इन तीनों के अंदर एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसके द्वारा अपन अपने कंप्यूटर में कोई सॉफ्टवेयर होगा या कोई ऐसा सॉफ्टवेयर जो हमको हैक कर रहा होगा, जिसे अपन वायरस कह सकते हैं, उससे हमारी हिफाजत करता है, हमारा बचाव करता है। तो Windows Defender एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो हमारे कंप्यूटर के अंदर मालवेयर और स्पाईवेयर को चेक करता रहता है और हमको सिक्योरिटी देता रहता है।
अगर हमारे विंडोज़ में Windows Defender एक्टिवेट है तो हमको एंटीवायरस की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, ये विंडोज़ के अंदर आने वाला फ्री एंटीवायरस है जो कि हमारे साथ बड़े तरीके से काम करता है। विंडोज़ 7 में ये ठीक से काम नहीं करता था, लेकिन विंडोज़ 8 और 10 में इसका अपडेट वर्जन लाया गया है और वो बहुत ही पावरफुल है। हालांकि मेरे कंप्यूटर में तो एंटीवायरस है, लेकिन फिर भी मैं आपको बताऊंगा कि वो Windows Defender क्या है, इसे कैसे यूज़ करेंगे। तो पहले थ्योरेटिकल पढ़ते हैं इसकी, उसके बाद आगे बढ़ेंगे। Windows Defender एक कंप्यूटर एप्लीकेशन है जो कि फ्री है और ये एप्लीकेशन आपके कंप्यूटर को वायरस या किसी भी प्रकार की ऐसी एक्टिविटी से बचाता है जो किसी प्रोग्राम के द्वारा आपके कंप्यूटर को नुकसान पहुंचा सके। आसान शब्दों में कहें तो यह एक एंटीवायरस है जो आपके कंप्यूटर को सेफ और सिक्योर रखता है। यदि आपके कंप्यूटर में कोई ऐसा प्रोग्राम होता है जो आपके कंप्यूटर को नुकसान पहुंचा सके तो यह आपको सूचना देता है कि यह प्रोग्राम आपके लिए सुरक्षा गार्ड है। इसके साथ ही यह सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर को रियल टाइम प्रोटेक्शन भी देता है। तो यहाँ पर अपन रियल टाइम प्रोटेक्शन भी देता है। इसको अपन थोड़ा लिखते हैं इंग्लिश में, ये अजीब लग रहा है ना, रियल टाइम प्रोटेक्शन भी देता है। इसको अपन चुन के समान फॉन्ट कर देते हैं, सॉरी, ठीक है ना, और इसका अपन फॉन्ट भी चेंज कर देते हैं। एक सेकंड में ज़रा इसका जो केज है वो भी चेंज कर देता हूँ। चलिए ठीक है, रियल टाइम प्रोटेक्शन देता है, अर्थात यह बैकग्राउंड में चलता रहता है और हमारे कंप्यूटर की हेल्प करता है। यह माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा प्रोवाइड किया गया है, इसलिए यह विंडोज़ में फ्री आया है। विंडोज़ 7 में ये ठीक से काम नहीं करता था, इसलिए विंडोज़ 8 में इसका अपडेट वर्जन जोड़ा गया है जो कि वाकई ठीक से कार्य करता है और इसे हमें अपने कंप्यूटर में अपडेट और एक्टिवेट करना पड़ता है। यह माइक्रोसॉफ्ट का सिक्योरिटी एसेंशियल की वजह से विंडोज़ में जोड़ा गया है।
वही सब कुछ लिखा है जो मैंने अभी बोला था। जो कुछ भी मैंने बोला है वही आपको अपने एग्जाम में लिख के आना है और आपको वो अच्छे नंबर भी प्रोवाइड कर देगा। ये विंडोज़ है, Windows Defender की। इसको कैसे यूज करते हैं तो मैं बताता हूँ। सबसे पहले कंट्रोल पैनल में जाएं और यहाँ आप देखेंगे कि Windows Defender नाम का आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा विंडोज़ 8 में। विंडोज़ 10 के अपडेट वर्जन में सारी ये ना, हाँ जरा Windows Defender फायरवॉल यहाँ क्लिक करते हैं अपन, तो ये यहाँ पे इस प्रकार से खुल के आ रहा है और Windows Defender firewall status on है दिखा रहा है, ठीक है ना। और ये हमारा एक्टिव पब्लिक इस नेट से कनेक्ट है, ये सब यहाँ दिखा रहा है। तो इसको अपन किस प्रकार से एक्टिवेट करेंगे वो देखते हैं। तो turn Windows Defender firewall is on off, यहाँ से अपन देखो टर्न ऑन ऑन है, turn on Windows Defender on है और टर्न ऑफ Windows Defender यहाँ से इसे अपन ऑफ कर सकते हैं। ये इस प्रकार से ओपन होता है। इसके अलावा आप यहाँ पर टाइप करेंगे डिफेंडर, ये देखिए तो भी ये स्टार्ट हो जाएगा डायरेक्टली, है ना। लेकिन हमारे कंप्यूटर में ये सॉफ्टवेयर है ना डीएक्टिवेट है और इसको हमें एक्टिवेट करना पड़ता है। लेकिन एक्टिवेट करने के लिए हमारे कंप्यूटर में या तो विंडोज़ में देखो ये ऑफ है, यहाँ पे हम इसे ऑन कर देंगे, Windows Defender में गई ऑफ कर देंगे तो ये क्या है ना, ये ऑन हो गया। ये अभी तो ये ऑफ है, जैसे करूँगा ऑन हो जाएगा। तो ऑफ क्यों कर रखा है मैंने? हमारे कंप्यूटर में या तो एंटीवायरस ही काम करेगा या Windows Defender काम करेगा, कोई एक ही काम करता है। तो मेरे कंप्यूटर में एंटीवायरस इंस्टॉल है इसलिए डिफेंडर ऑटोमेटिकली ऑफ हो गया है। अगर हम एंटीवायरस को हटा देंगे तो हम स्टार्ट पे जाके जब डिफेंडर सर्च करेंगे तो ये विंडोज़ सिक्योरिटी मिलता है या Windows Defender मिलता है, तो यहाँ पर हम इसको एक्टिवेट भी कर पाएंगे। वायरस थ्रेट में जाके ये यहाँ से एक्टिवेट भी हो जाएगा। अगर विंडोज़ 8 में काम कर रहे हैं तो वो इस प्रकार की विंडोज़ आएगी, इस प्रकार की। तो यहाँ आप सेटिंग में जाके एक ऑप्शन आता है रियल टाइम प्रोटेक्शन को, उसको आपको ऑन करना पड़ेगा। तो ये रियल टाइम प्रोटेक्शन यहाँ पे ऑन लिख के आ जाएगा हमारी स्क्रीन में। अगर ऑन लिख के आ रहा है तो आपका डिफेंडर ऑन है, अगर ऑफ लिख के आ रहा है तो वो आपका डिफेंडर ऑफ है। तो उसे आप सेटिंग में जाके रियल टाइम के ऑप्शन पर चेक बॉक्स में टिक करके उसको ऑन कर सकते हैं। तो आप सभी लोग अपने अपने कंप्यूटर में चेक कीजिए और बताइए कि आपके कंप्यूटर में Windows Defender ऑन है कि नहीं है। अगर ऑन हो तो मुझे सेक्शन में बताइए कमेंट सेक्शन में, अगर ऑफ हो तो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। और फिर इसे अपडेट करने के बाद ये लिखा होता है यहाँ पे virus and spyware definition up to date, उसको अपडेट भी कर लेना इस अपडेट वाले ऑप्शन में जाके।
और अपडेट करने के बाद देखना कि वो कितने अच्छे से काम करता है और हमको बताना कि वाकई में ये एंटीवायरस की तरह काम करता भी है या नहीं। अगला ऑप्शन है विंडोज Smart Screen. ये क्या होता है? जब भी आपका कंप्यूटर किसी फाइल या एप्लीकेशन से सुरक्षा खतरे में पाता है, यानी कि आपके कंप्यूटर में कोई सॉफ्टवेयर आप डाल रहे हैं और वो सॉफ्टवेयर स्पाईवेयर है, रजिस्टर्ड सॉफ्टवेयर नहीं है, हैकर ने बनाया है, या वो सॉफ्टवेयर आपको कहीं ना कहीं नुकसान पहुंचा सकता है, वो क्रैक वर्जन है, तो विंडोज Smart Screen आपको पूर्ण स्क्रीन चेतावनी के साथ सूचित करेगा, बताएगा कि आप इस सॉफ्टवेयर को डाल रहे हैं वो सॉफ्टवेयर रिस्की है, आप इसे इंस्टॉल ना करें, बता देगा। और वो पूछेगा भी कि आप इसे इंस्टॉल करना चाहते हैं एनीवे या नहीं। तो जब भी आप ये चेतावनी स्क्रीन देखते हैं तो आपको फाइल का या एप्लीकेशन को तब तक नहीं खोलना चाहिए जब तक कि आप यह सत्यापित ना कर लें कि आपके कंप्यूटर को कोई नुकसान नहीं होगा, तब तक उसे आप ओपन ना करें। ये बिल्कुल सामने आती है कई बार। इसमें देखिए ये कोई सॉफ्टवेयर खोला गया है कैस्पेरस के नाम से, और ये ऐप का नाम जो दिखा रहा है यहाँ पे, इसको ओपन किया गया है और ओपन करते समय ये बता रहा है, ये स्क्रीन आ रही है, वार्निंग दे रहा है। आप इसे रन कर देंगे तब भी रन हो जाएगा ये, और कहेंगे don't run तो रन नहीं होगा। हम चाहते हैं कि भाई सॉफ्टवेयर रन करना ही करना है मुझे, भले ही वार्निंग दे रहा है, रन करना है मुझे, तो आप रन पर क्लिक कर सकते हैं ऑन your risk. पर आपको भरोसा नहीं है कि यार नुकसान ना हो जाए कहीं मुझे, तो आप इसे don't run कर सकते हैं, तब तक आप उस सॉफ्टवेयर को रन ना करें। तो ये ऐसी स्क्रीन सामने जो आती है, ये स्क्रीन Smart Screen है जो कि हमें बताती है कि ये सॉफ्टवेयर हमारे लिए नुकसानदायक है कि नहीं है। इसके बाद जब हम कंफर्म कर लें तब उस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने का निर्णय लें। विंडोज़ फायरवॉल क्या होता है, ये CPCT वगैरह में बहुत पूछा जाता है, और ये यहाँ पर मैंने ज़्यादा डिटेल नहीं दी है, थोड़ी सी दी है, थोड़ा सा बताया मैंने कि विंडोज़ जो फायरवॉल है तो डिफ़ॉल्ट रूप से विंडोज़ 8 विंडोज़ फायरवॉल के साथ आपके इंटरनेट कनेक्शन की सुरक्षा करता है। फायरवॉल मतलब दीवार, आग से बचने वाली दीवार। फायरवॉल बाहरी कनेक्शन से अनधिकृत पहुंच को रोक सकता है, यानी कि जब आप किसी नेटवर्क में या इंटरनेट से काम कर रहे होते हैं तो बाहर के लोग आपके कनेक्शन को हैक ना कर सकें, नुकसान ना पहुंचा सकें, उससे हमारी सिक्योरिटी देता है विंडोज़ फायरवॉल, और आपके नेटवर्क को ऐसे खतरों से बचाने में मदद करता है जो आपके कंप्यूटर को नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन कई बार CPCT में आता है कि इंटरनेट पर हमारी सुरक्षा प्रदान करने के लिए कौन इस्तेमाल किया जाता है, तो इसके लिए फायरवॉल का इस्तेमाल किया जाता है। या ऐसे पेपर में कई बार आता है कि फायरवॉल का इस्तेमाल क्या है, या पेपर में आता है कि इंटरनेट पर बाहर के लोगों से सुरक्षा देने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो उसका आंसर होता है फायरवॉल। तो ये क्वेश्चन कैसे भी सीपीसीटी में घूम फिर के आता है, तो वहाँ आपको समझना है कि फायरवॉल का इस्तेमाल एंटीवायरस नहीं है, बल्कि ये इंटरनेट पर बाहर के लोगों से कनेक्शन हमारे लोगों को नुकसान ना पहुँचा सकें और उससे बचने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो कोई एंटीवायरस नहीं है, वायरस से नहीं बचाता ये, ध्यान रखना ये वायरस से नहीं बचाता। तो ये क्या चीज़ है समझ में आया होगा। I hope आपने यहाँ पर तीन चीज़ें सीखी, तीनों सिक्योरिटी की चीज़ें सीख चुके हैं, Windows Defender और Smart Screen और Windows Firewall क्या होता है। दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा इस बात को हमें जरूर बताइए कमेंट सेक्शन में, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good luck and good bye.